Hello friends, welcome to ethical networking channel. मैं हूं पूनम और आज हम जानेंगे ok life care के प्रोडक्ट thyro fuel के बारे में। thyro fuel जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, thyroid की बीमारी में इस्तेमाल किया जाता है, जो बहुत ही इफेक्टिव है और यह हर्बो फूड सूटिकल कैटेगरी का प्रोडक्ट है। यानी इसमें हर्ब्स और न्यूट्रा फूड सूटिकल का इस्तेमाल किया गया है, जो इसको हाइपर और हाइपो दोनों ही हार्मोन को नॉर्मल रखने का काम करता है। फ्रेंड्स, लेकिन thyro fuel को समझने से पहले हम थोड़ी जानकारी thyroid के बारे में भी ले लेते हैं। thyroid एक प्रकार की ग्रंथि है जो हमारी गर्दन के निचले हिस्से के बीच में बटरफ्लाई शेप का होता है। यह शरीर की हर कोशिकाओं के कार्य को प्रभावित करता है। thyroid ग्रंथि दो प्रकार के हार्मोन बनाती है, टी थ्री और टी फोर। फ्रेंड्स, thyroid ग्रंथि भोजन से आयोडीन को लेता है और उससे दो हार्मोन टी थ्री और टी फोर बनाता है। thyroid सेल जब आयोडीन को एब्जॉर्ब करते हैं तो साथ में टायरोसिन भी उसके साथ मिल जाता है, जो एक एमिनो एसिड है। तब ये अपना हार्मोन प्रोड्यूस करते हैं जिसको टी थ्री और टी फोर बोलते हैं। जैसे ही thyroid ग्रंथि सीक्रेट करती है टी थ्री और टी फोर को, तो टी थ्री और टी फोर ब्लड स्ट्रीम में चला जाता है। ब्लड स्ट्रीम से पूरी बॉडी के सेल इसके द्वारा रेगुलेट होते हैं। कोई भी सेल पूरी बॉडी में बिना टी थ्री और टी फोर के मेटाबॉलिज्म रिएक्शन को रेगुलेट नहीं कर सकता। यानी हमारी बॉडी का मेटाबॉलिज्म कंट्रोल पॉइंट हमारी thyroid ग्रंथि है। यानी जो भोजन हम करते हैं यह उसे एनर्जी में बदल देता है। इसके साथ यह डाइजेस्टिव सिस्टम और बॉडी की एनर्जी को कंट्रोल करता है और शरीर में प्रोटीन के प्रोडक्शन को कंट्रोल करने का काम करता है। हमारे दिमाग में पिट्यूटरी ग्लैंड से thyroid स्टिमुलेटिंग हार्मोन यानी टी एस एच निकलता है, जो thyroid ग्लैंड के फंक्शन को कंट्रोल करता है। thyroid ग्रंथि दो प्रकार के हार्मोन बनाती है, टी थ्री और टी फोर। जब ये दोनों हार्मोन इम्बैलेंस हो जाते हैं और thyroid ग्रंथि सही से इन हार्मोन को नहीं बना पाती, तो कभी ज़रूरत से ज़्यादा तो कभी कम, तो इससे thyroid की बीमारी हो जाती है। यह बीमारी मेल से ज़्यादा फीमेल में देखने को मिलती है। फ्रेंड्स, thyroid रोग दो प्रकार के होते हैं, एक हाइपरथायराइड और दूसरा हाइपोथायराइड। हाइपरथायराइड में ज़रूरत से ज़्यादा हार्मोन को पैदा करती है। हाइपरथायराइड ke lakshan हैं एंजाइटी, इरिटेशन होना, वजन का तेज़ी से कम होना, हार्ट बीट का तेज होना, पसीना ज़्यादा आना, मूड स्विंग होना, बालों का झड़ना, पीरियड इररेगुलेट होना आदि। हाइपोथायराइड में thyroid ग्रंथि ज़रूरत से कम हार्मोन को पैदा करती है। हाइपोथायराइड ke lakshan हैं नींद कम आना, थकान, वीकनेस, डिप्रेशन होना, कॉन्स्टिपेशन होना, मेमोरी प्रॉब्लम, कंसंट्रेशन प्रॉब्लम, ठंड ज़्यादा लगना, मसल पेन रहना और पीरियड हैवी होना आदि। thyroid होने के कुछ मुख्य कारण इस प्रकार हैं, जैसे भोजन में आयोडीन की कमी या अधिक होने से thyroid की बीमारी हो सकती है। कुछ बच्चों को जन्म से ही thyroid की बीमारी होती है क्योंकि उनमें thyroid ग्लैंड ठीक से डेवलप नहीं हो पाता या ठीक से काम नहीं करता। जेनेटिक भी thyroid नेक्स्ट जनरेशन को आ सकता है।
ज़्यादा तनाव लेने से भी thyroid की समस्या हो जाती है और प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं में हार्मोनल बदलाव की वजह से भी thyroid हो सकता है। फ्रेंड्स, अब जानते हैं thyro fuel कैसे हाइपर और हाइपो दोनों ही हार्मोन को नॉर्मल रखने का काम करता है। इसके लिए हम इसमें डाले गए इंग्रेडिएंट को समझते हैं। इसमें अश्वगंधा को डाला गया है। thyroid का मरीज नियमित रूप से अश्वगंधा का यूज़ करें तो शरीर में एनर्जी बनी रहती है और काम करने की क्षमता बढ़ जाती है। यह शरीर के हार्मोनल इम्बैलेंस को भी बैलेंस करता है। इसमें स्पिरुलिना भी है। यह ताज़े पानी में पाई जाने वाली एल्गी है। यह अपने पोषक तत्वों और हेल्थ बेनिफिट की वजह से काफ़ी प्रयोग में लाई जाती है। इसमें गूगल को डाला गया है। गूगल हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद होने के साथ साथ कई तरह की बीमारियों के लिए औषधि के रूप में काम करता है। एक स्टडी से पता चला है कि गूगल एक्सट्रैक्ट आयोडीन को बढ़ाकर हाइपोथायराइडिज्म में सुधार करता है और thyroid ग्लैंड द्वारा उत्पादित एंजाइम्स की एक्टिविटी में सुधार करता है। फ्रेंड्स, इसमें जिनसेंग है। जिनसेंग, अश्वगंधा और गूगल तीनों को लेने से यह उप thyroid function में योगदान करते हैं। ये thyroid हार्मोन T4 और T3 के सर्कुलेटिंग लेवल को बढ़ाते हैं। T4 को सक्रिय T3 में कन्वर्ट करने के लिए जिम्मेदार एंजाइम्स की गतिविधि को बढ़ाते हैं और thyroid हार्मोन ब्लॉकिंग को कम करते हैं। इसमें रॉ कल्प पाउडर को भी डाला गया है। कल्प एक प्रकार का सीवीड है जो फुल ऑफ हेल्दी न्यूट्रिएंट से भरपूर है, जो हेल्थ को बेनिफिट देता है। यह विटामिन, मिनरल, एंटीऑक्सीडेंट, आयोडीन का नेचुरल सोर्स है। आयोडीन की वजह से thyroid की फंक्शनिंग को बेटर करता है। फ्रेंड्स, इसमें ल्यूकोराइस रूट एक्सट्रैक्ट यानी मुलेठी को भी डाला गया है। यह एंटीवायरल, एंटी फंगल और एंटी इन्फेक्शन के रूप में यूज़ किया जाता है। यह ब्रेन को रिलैक्स करने का काम करता है। यह कॉर्टिसोल लेवल को कम करवाता है, जिससे ब्रेन रिलैक्स होता है और प्यूटरी ग्लैंड भी अपने आप में बेटर फंक्शन कर पाता है। बेटर फंक्शन बेटर तरीके से टीएसएच प्रोड्यूस कर पाएगा, जिससे thyroid की फंक्शनिंग बेटर होगी। इसमें मोरिंडा सिट्रीफोलिया यानी नोनी भी है। नोनी जूस पिट्यूटरी ग्लैंड की नॉर्मल लिमिट के भीतर thyroid हार्मोन के बैलेंस प्रोडक्शन का समर्थन करता है और noni juice balance food sugar बनाने में पैनक्रियाज की मदद करता है। इसमें शतावरी भी है। शतावरी में काफ़ी पोषक तत्व होते हैं। इसमें फैट या कोलेस्ट्रॉल नहीं होता। थकान और कामेच्छा की कमी थायराइडिज्म के सामान्य लक्षण हैं। शतावरी न केवल केवल कामेच्छा को बढ़ाता है, बल्कि घर या काम पर दैनिक काम से प्रेरित तनाव को कम करने में प्रभावी है। शतावरी एक स्टेमिना, ऊर्जा के स्तर को बढ़ाने और thyroid रोग होने पर आपके आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए जाना जाता है। फ्रेंड्स, इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड को भी डाला गया है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड की मदद से thyroid function को सहारा दिया जा सकता है। रिसर्च से पता चला है कि ओमेगा थ्री से सूजन को कम किया जा सकता है, जो thyroid function को समझौता करती है। thyroid ग्लैंड शरीर की मेटाबॉलिज्म शक्ति है। अपनी डाइट में अधिक ओमेगा थ्री शामिल करने से आपके समग्र thyroid स्वास्थ्य को कस्टमाइज करने में मदद मिल सकती है।
इसमें विटामिन बी ट्वेल्व को डाला गया है। विटामिन बी ट्वेल्व आपके शरीर के लिए बहुत सारी चीज़ें करता है। यह आपके डीएनए और आपके रेड ब्लड सेल को बनाने में मदद करता है। विटामिन बी ट्वेल्व एक प्रकार के एनीमिया को रोकने में मदद करता है, जिसे मेगालोब्लास्टिक एनीमिया कहते हैं, जो लोगों को थका हुआ और कमज़ोर बनाता है। फ्रेंड्स, इसमें थायमीन को भी ऐड किया गया है। थायमीन कई बी कॉम्प्लेक्स विटामिन में से एक है। यह प्रॉपर मेटाबॉलिज्म के लिए ज़रूरी है और एडेनोसिन ट्रांसफॉस्फेट के प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी है, जो बॉडी में हर सेल द्वारा यूज़ की जाने वाली एनर्जी प्रदान करता है। थायमीन के कई लाभों में मेटाबॉलिक रेगुलेशन, पेट में एसिड रिलीज और बेहतर फैट और प्रोटीन डाइजेशन है। ब्रेन और नर्वस सिस्टम विशेष रूप से थायमीन द्वारा उत्तेजित एनर्जी पर बहुत अधिक निर्भर करता है। इसमें फॉलिक एसिड और कैल्शियम को भी ऐड किया गया है। इसमें फॉलिक एसिड है। लेवोथायरॉक्सिन के साथ इसका प्रशासन हाइपोथायराइडिज्म में सीरम होमोसिस्टीन स्तर को कम करके हार्ट डिजीज़ के जोखिम को कम करता है। फ्रेंड्स, इसमें पेंटोथेनिक एसिड को भी ऐड किया गया है। यह एक विटामिन है जिसको हम विटामिन बी फाइव भी कहते हैं। पेंटोथेनिक एसिड का इस्तेमाल acne, allergies, asthma, breathing problem, stress और एंजाइटी, thyroid ग्लैंड के कम फंक्शनिंग वाले लोगों के लिए thyroid थेरेपी के साइड इफेक्ट को कम करना आदि शामिल है। इसमें आयोडीन है। आयोडीन एक ज़रूरी मिनरल है जो आमतौर पर समुद्री भोजन में पाया जाता है। आपकी thyroid ग्रंथि इसका उपयोग thyroid हार्मोन बनाने में करती है, जो ग्रोथ को कंट्रोल करने, डैमेज सेल की मरम्मत करने और एक स्वस्थ मेटाबॉलिज्म का सपोर्ट करने में मदद करता है। आयोडीन की डेफिशिएंसी से गोइटर जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। फ्रेंड्स, इसमें कॉपर भी है। ह्यूमन बॉडी में तीसरा सबसे ज़्यादा मिनरल कॉपर पाया जाता है, जो thyroid मेटाबॉलिज्म में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, खासकर हार्मोन प्रोडक्शन और एब्जॉर्प्शन में। कॉपर थायरॉक्सिन हार्मोन टी फोर के उत्पादन को उत्तेजित करता है और शरीर की कैल्शियम के स्तर को नियंत्रित करके ब्लड सेल में टी फोर के एब्जॉर्प्शन को रोकता है। इसमें मैंगनीज को भी ऐड किया गया है। मैंगनीज विभिन्न एंजाइम्स के लिए एक ज़रूरी कोफैक्टर है, जिसका मतलब है कि यह इन एंजाइम्स को काम करने और आपके शरीर में ठीक से काम करने में मदद करता है। यह थायरॉक्सिन के प्रोडक्शन में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फ्रेंड्स, इसमें एल टायरोसिन भी है। thyroid ग्लैंड thyroid हार्मोन को बनाने के लिए टायरोसिन और आयोडीन को जोड़ती है। थायरोसिन जरूरी ब्रेन केमिकल का प्रोडक्शन करता है, जो नर्व सेल को कम्युनिकेट करने में मदद करता है। और लास्ट में इसमें प्रोबायोटिक को ऐड किया गया है। प्रोबायोटिक को हम गुड बैक्टीरिया कहते हैं, जो हमारी गट को हेल्दी रखने में हेल्प करता है। फ्रेंड्स, ये है ये सभी तरह के इंग्रेडिएंट thyro fuel को इफेक्टिव बनाते हैं। अगर हम शॉर्ट में समझें तो thyro fuel thyroid डिसऑर्डर के साथ लोगों में thyroid function का समर्थन करता है और ऊर्जा हासिल करने में मदद करता है और thyroid हार्मोन की स्थिति में सुधार करता है। यह शरीर के वजन प्रबंधन और ऊर्जा बढ़ाने के लिए स्वस्थ मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देता है। यह हार्मोन सीक्रेशन को नियंत्रित करता है।
उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आएगी और आप thyro fuel का इस्तेमाल करके इससे लाभ लेंगे। Thyro fuel को आप उन लोगों को रिकमेंड करें जो thyroid की समस्या से पीड़ित है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को thyroid और thyro fuel दोनों के बारे में जानकारी मिल सके। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं ऐसी और अधिक जानकारी आप तक लाती रहूँ।